jaipur की सड़कों पर आज उस समय आस्था का अद्भुत संगम देखने को मिला जब डिग्गी कल्याणजी की यात्रा के दौरान हजारों श्रद्धालु पदयात्रा में शामिल हुए। पूरा माहौल कल्याणी धणी के जयकारों से गूंज उठा।
jaipur की सड़कों पर ये नजारा है डिग्गी कल्याण यात्रा का। भजनों की स्वर लहरियां, हाथों में थामे ध्वज, आंखों में कल्याण धणी के दर्शनों की ललक, मुख पर कल्याण धणी के जयकारों के साथ जैसे ही डिग्गी कल्याण धणी की यात्रा चौड़ा रास्ता स्थित ताड़केश्वर मंदिर रवाना हुई तो छोटी काशी आस्था श्रद्धा से सराबोर हो उठी। भगवान की मूर्ति रूप में भक्त सज धज कर अद्भुत छटा बिखेर रहे थे। श्रद्धालुओं के मन में आस्था और आंखों में विश्वास तो जुबान पर कल्याणी धणी के जयकारे। डिग्गी कल्याण जी के दर्शन के लिए चौड़ा रास्ता त्रिपोलिया श्रद्धालुओं से पट गया। रंग बिरंगी पोशाक में आए श्रद्धालुओं ने राजधानी की फिजा को ही बदल दिया। पद यात्रियों के जुटने का सिलसिला रात से ही शुरू हो गया। हजारों की संख्या में भक्त सुबह चौड़ा रास्ता पर ताड़केश्वर मंदिर पहुंचे और वहां ढोक लगाई। जैसे ही मुख्य ध्वज ताड़केश्वर महामंदिर से बाहर लेकर आए तो श्रद्धालुओं में जोश भर गया। सैकड़ों श्रद्धालु कनक दंडवत लगाते हुए प्रभु दर्शन के लिए रवाना हुए तो कई नंगे पैर ही आगे बढ़ गए।
श्री जी, आज कल्याण जी की यात्रा निकल रही है, 54 साल से लगातार निकल रही है, क्या मान्यता है?
मान्यता इनके सबके जो भी आता है इसके अंदर सबके दुख दर्द दूर हो जाते हैं इसके अंदर, और बूढ़े से लेके बच्चे से लेके सब कल्याण धणी का गुणगान करते हुए जाते हैं।
आप बताइए।
हम पुणे से आए हैं, पिछले साल भी आए थे श्री जी भाई साहब, और आपके परिवार ने ये जो 54वीं पदयात्रा देखी है, आरंभ में 10 लोग थे, आज 10 लाख लोग चल रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं इसका क्या चमत्कार है। यही चमत्कार है कि इतने लोग पीछे पीछे चल के आते हैं।
jaipur में भक्ति और सेवा की ऐसी गंगा बही कि हर कोई डिग्गी कल्याण जी के रंगों में सराबोर हो गया। पद यात्रियों की वजह से सुबह से शाम तक tonk रोड पर वाहन रेंग रेंग कर चलते रहे। पद यात्रा रात्रि को मदरामपुरा, 7 अगस्त को हरसोलिया, 8 अगस्त को फागी, 9 अगस्त को चौसला और 10 अगस्त को विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भगवान श्री कल्याण जी महाराज के निजधाम डिग्गीपुरी पहुंचेगी। वहां उसी दिन शाम 5 बजे भव्य शोभा यात्रा के साथ मुख्य केसरिया ध्वज चढ़ाया जाएगा। पद यात्रा में प्रतिदिन रात्रि को भजन संध्या, रासलीला और सत्संग के कार्यक्रम होंगे।
कल्याण जी महाराज के लिए कहा जाता है कि कोई कितना ही दीन दुखी बीमार हो, उसकी बीमारी ठीक हो जाती है, अंधे को आंखें मिल जाती है। और ये कोई मैं कह नहीं रहा हूँ, ऐसा हुआ है।
चारों दिशाओं से श्रद्धालुओं के जत्थे जब डिग्गी पहुंचते हैं और ऐसा अनुपम वातावरण बन जाता है मानो लोक संस्कृति, आध्यात्म और आस्था का दिव्य संगम डिग्गीपुरी में ही हो गया हो। डिग्गी कल्याण जी के रूप में भगवान विष्णु पूर्व अवतार में यहाँ विराजमान हैं। आज भी कुष्ठ रोगों और नेत्र रोग से पीड़ित लोगों को कल्याण जी के चरणामृत का लाभ मिलता है। डिग्गी कल्याण की यह महिमा ही है। दीपक गोयल के साथ bureau report, Zee Media, Jaipur.